दोस्तों नमश्कार आदाब सत्रियकाल आज की बात के इस नए एपिसोड में आज हम दो मुद्दों पर बात करने जा रहे हैं पहला मुद्दा है दोस्तों की विश्व हिंदू परिसत ने एक शोर्य यात्रा उन्होंने कहा है इस यात्रा को शोर्य जागरण यात्रा अब पता नहीं किस चीज का शोर्य और कैसी जागरण यात्रा वो निकालने का उसने फैसला कर लिया है फैसला कब किया है 30 तारीख यानि 30 सितंबर से 15 अक्टूबर के बीच में उसके पीछे क्या कहानी है कहानी ये कह रहे हैं कि जनौरी 2024 में अजुद्ध्या में जब राम मंदिर का उद्गाटन होगा उसके पहले ये एक लोगों में जागरन के लिए ये कराय जा रहा है ये भी कहा जा रहा है कि हर परिवार से कुछ दीपक लिए जाएंगे मिट्टी क दीए लिए जाएंगे जिनको अजुद्ध्या ले जाया जाएगा जैसे एक बार शिला नियास जब हो रहा था तो उस समय एटें ले जाने की बात चल रही थी ये लोगों को इन्वाल्ब करने का हो सकता है कि एक उन्होंने इजाद किया हो फार्मूला लेकिन इसका क्या अ होते हैं अलग-अलग समुदाए के लोग होते हैं तो फिर क्या करेंगे आप इसके साथ ही इन्होंने ये कहा है कि लव जहाद धर्मांतरण इन मुद्धों के खिलाफ ये जन जागरण करेंगे और यही नहीं उन्होंने कहा है कि इसमें धर्म योद्धाओं को तैयार किया जाएगा यानि यह शौर यात्रा जो होगी जागरण की इसमें धर्म योद्धाओं काम करेंगे अब सवालिस बात का है कि मौनू मानेसर की तरह बजरंगी की तरह किस तरह के धर्म योद्धाओं दिन्दकोट होंगे एक बड़ा सवाल उठता है क्योंकि ऐसे ही धर्म योद्धाओं हमने उस यात्रा में भी हमने देखा जो नू में निकाली गई हरियाना के और वहां क्या हुआ ये केवल हम देश नहीं जानता ये मसला संजुक्त राश्चंग में भी उठ गया मनिपूर के साथ मनिपूर औ कि ये यो यात्रा निकालने की परियोजना है इसको परियोजना ही कहेंगे हम आखिर मंदिर जैसे पवित्र स्थल पर जो कारिकरम होना है जनौरी में जो भी तारीक तैक करें उसके पहले अगर समाज में एक टकराव होता है आप कहा रहें कि ये जो धर्म योद्धा है ये थर्मांतरण लव जिहाद अब आपने अलग-अलग व्याक्षा कर ली होगी इन सबकी ऐसा काम करने वालों से निपट भी लेंगे यानि इन से इनको टेकल करेंगे इसका क्या मतलब है अगर कोई अपराज कर रहा है कोई गलत काम कर रहा है कानून के विरुद काम कर रहा है तो उससे निपटने का काम तो एजेंसियों का है शासन की एजेंसियों का कानून ब्योस्था की रखवाली करने वाली एजेंसियों का ये किसी धर्म युद्धा का काम तो नहीं है तो आप ये धर्म युद्धा किसके लिए तयार कर रहे हो जहां तक धर्म का सवाल है लोग धर्म को अपने अपने धंग से ग्रण करते हैं धर्म तो धारन करने वाली चीज है अब आप पहले कहते थे हिंदुत्वा इसके पहले लोग केवल हिंदु धर्म जानते थे इस देश में सबसे बड़ी जो आबादी है वो हिंदु धर्म को मानती है लेकिन आपने बता दिया हिंदुत्वा अब हिंदुत्वा को सब लोग रायनितिक विचारोधारा मानते हैं बहुत सारे लोग जिसके जनक सावरकर सहाब थे प्रणेता अब आप कह रहें कि इसको सनातन कहेंगे तो जो भी हो लेकिन आप जो चाहे वो कहिए लेकिन ये टक्राओ जो है जिसकी संभावना जिसकी आशंका बन रही है आपके इस अवियान से उस पर जरूर मैं समझता हूं कि शासन करने वाली एजंसियों को संभिधान की रखवाली करने वाली एजंसियों को जरूर नजर रखना चाहिए कि आगे ऐसा कुछ नहो जो हमने अतीत में देखा है और आज की दूसरी जो हमारी जो चर्चा है वो होगी पार्लेमेंट के इस्पेसल सेशन की जो किसी एजंडा के बगैर अभी तक है एजंडा कब घोसित होगा कोई नहीं जानता लेकिन उसके पहले कारिकरम बता दिया गया है कि 17 तारीक को पार्लेमेंट की नई बिल्डिंग पर जंडा लहराया जाएगा इसके बाद 18 तारीक से सेशन पुरानी बिल्डिंग में होगा संसत की और फिर आगे नई बिल्डिंग में शिफ्ट हो जाएगा करमशारी और अधिकारी जो वर्दी पानेंगे कुछ लोग जो हैं खाकी पैंट वाले होंगे खाकी पैंट उनकी होगी और कुछ की वर्दियों पर कमल का निशान होगा अब इसको लेकर विपक्ष में काफी रोश है लोग प्रकट भी कर रहे हैं अपने अपने विचार तो इन दो मुद्दों पर एक तो विश्व हिंदु परिसत की जो जागरन यात्रा प्रस्तावित है शौरी जागरन यात्रा उस पर और परलामेंट के इस पेशल सेशन पर जो कुछ सवाल उठ रहे हैं उस पर हमने एक देश के जाने माने वरिष्ट पत्रकार हिंदुस्तान टाइम से संबध विनोच शर्मा से कोवा मंतरित की आया आज बातशीत के लिए क्या है आज की बात मेरी बात आपकी बात हर किसी की बात देश दुनिया गाओं तेहाद सक्ता समाद संस्कृति मीडिया और सियासर सब की बात नियोज क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ सबसे पहले विनोच जी मैं आपसे यह जानना चाहता हूँ कि विश्व हिंदू परिशद संग परिवार का एक बहुत महत्पूर आइजेशन आजोध्या में मंदिर के उद्गाटन से एन पहले 30 सितंबर से 15 अक्टूबर के बीच वो निकाल रहा है शोरिय जागरन यात्रा यात्राएं इधर संग परिवार के जो संगठन है काफी मात्रा में निकाल रहे हैं बड़े पैमाने पर निकाल रहे हैं ऐसी ही एक यात्रा में हरियाना में नूह का कांड सामने आया था इसमें धर्म योद्धाओं को तैयार किया जाएगा इसके लिए वे क्या क्या करेंगे इस पर विस्तार से अख़वारों में ख़बर चपी है हलांकि वो ख़बर हिंदी के अख़वारों में नहीं है केवल अंग्रेजी के कुछ अकबारों में है लेकिन ये बड़ी हैरतंगेज बात है कि माल लीजे कि मंदिर के नाम पर एक बड़ा आयोजन हो रहा है उसके एन पहले आप घर घर जाकर कहेंगे पांच दीपक दो अगर कल्पना कीज़े कोई धिपक नहीं आपको दे रहा है मंदिर में ले जाने के लिए तो आप क्या करेंगे आप कह रहे हैं कि ये लोग लव जहाद से काउंटर करेंगे धर्मांतरन करने वालों पर कारवाई करेंगे तो भाई पुलिस क्यों है? पुलिस मशिनरी क्यों है? अब ये एक बड़ा चैलेंज मुझे लगता है कि लाइन आॉर्डर मशिनरी के लिए, समाज के लिए, सब के लिए सामने दिखाई दे रहा है. आपने इस खबर को जरूर देखिया है. आपको क्या लगता है? आखिर इस सुरा काम शुरू कियाई द0 मोहिम शुरू की थी यह राम मंदिल के महें तो रत्यात्रा निकाल के की गई थी तैंदा परसपर यह कोशिश होती है कि लोगों को तकसीम किया जाए किसी में किसी मुद्दे पर अब भगवान राम एक ऐसे देवता हैं ऐसे ऐसे है जिसको की इमाम हिंद कहा गया प्रॉमिनेंट मुस्लिम पर्सनेलिटी जिन के लिए जो मूर्तियां बन रही है जो यहाँ पर काम चल रहा है वहाँ पर जो मेजनरी चल रहा है निश्चित तोड़ पर बहुत से ऐसे लोग होगे जो हिंदू धर्म से नहीं उनका योगदान होगा तो यह विश्व हिंदू परिशक जो है यह किसके मेंडेट पर यह यात्रा निकाल रही है सबसे पहला सवाल तो यह पूचा जाना चाहिए एड्मिस्टेशन को से पूचवाया जाना चाहिए और विपक्ष भी इस बात पर पूचे कि भाईया किसके मेंडेट पर आप यह सब यात्रा निकाल रहे हैं और किसके मेंडेट पर आप पैसे कट्थे कारेंगे इस टेमपल के निर्मार के में जो जाब अएक सिक्थ हो जैसे कि इन्हों ने इंटे कर्ठी की थी आपको याद होगा बिलकुल बिलकुल घर गर जाके इंटे कर्ठी की लोगों से पैसे लिए कुछ लोगों से अनुग्रे करके लिए कुछ लोगों के जबरदस्थी लिए किसको लोगों के दमकी दे के लिए इनके खिलाफ कोई पेशरफ्त कानुनी तोर पर होनी चाहिए देखिए इस देश में अपना धर्म का को आगे बढ़ाने की सुतंतता है लेकिन वो सुतंतता सिर्फ एक समाज के लिए क्यों है सिर्फ मजॉरिटी कम्यूनिटी के लिए क्यों है वो हर किसी के पास होनी चाहिए और मैं ये समझता हूँ कि ये विश्व हिंदू परिशद है इसके नाक में नकेल लगाना जरूरी है क्योंकि ये देश जो है वो जो जो उसने देखा है नब्बे के दशक में वो दोबारा उसको सहन नहीं कर सकता और उसकी जो अंतराश्टी छवी है उसके बाहरी आगात ह होगा अगर ऐसा कुछ होता है इस पक्रण के दोनान लाम के मंदिर का मैं समस्तौरा नावरं होना है उद्ध्घाटन होना है वो पूरे देश के लिए सेलेबरेशन होना चाहिए ये शोर यात्रा क्या है या दूसरे धर्म का हवाला देकर धर्म को बचाने की बात क्या है यह तो सरा सर मैं समझता हूँ एक बहुती सूरियोजित धंग से रची गई एक कॉस्परेसी मैं इसको कहूंगा क्योंकि यह कोई क्रियाटिव केम्पेन नहीं है जो अजुद्या में टेंपल के उद्घाटन की घटना होने वाली है जनौरी में जो उद्घाटन होगा उससे पहले देश के कई हिंदी भाशी राजियों में भी चुनाव होने जा रहे हैं विधान सभा के ये लोग सभा चुनाव से पहले होंगे अगर वाकई शेडियूल के ज़ी साब से चुनाव होते हैं तो इन चुनाव के बाद लोकसवा के चुनाव की तयारी तो क्या ये यात्रा एक योजना के तहट निकाली जा रही है अज़ोध्या के नाम पर कि चुनाव के दवरान अगर कोई मुद्दा अभी तक नहीं सामने आया है जिससे जीत की गारंटी हो तो ये जो एक polarization है इसको मुकंबल कर लिया जाए और इसके जरिये हम एक हिंदुत्वा या अब तो सनातन वो कह रहे हैं कि सनातन जागरण इस तरह का एक polarization करने की जिन आपको नजरा रही है इनके बात है कि ये धर्म की रक्षा करने की बात कहते हैं ये धर्म के रक्षक बनते हैं लेकिन इनका रक्षा कवच धर्म है राजनेतिक रक्षा कवच इस समाज का इस तन्जीम का धर्म है और अब से नहीं अब तो कितनी decades हो गई उनमे लेश 80 के तसक की बात कर रहे हैं 80, 90 45 दशक हो गए कि भगवान राम का नाम ये हर बार इस्तमाल करते हैं जब भी election होता है और भगवान नाम भी कहीं बैठे कहीं देख रहे होंगे और सोच रहे होंगे उनका भी एक मानस होगा कि क्या ये नयाय है क्या ये अनयाय है क्या ये सही है क्या ये गलत है क्या ये विंदू धर्म का क्या ये सही projection है या गलत projection है धर्म अगर पचार का अभिन अंग बन गया तो ये हमारी Constitution के Spirit के खिलाब है कोई भी पार्टी जो दस वरस सत्ता में नहीं है केंद्र में और कई वरस और प्रांतों में सत्ता में नहीं है जो सबसे पहली किताब जिसका उसको अनुपालन करना है वो किताब है हमारा आईन हमारा सम्विधान अच्छी बात है कि हम जगए जगए जाकर गीता को बाढ़ते हैं लेकिन इन दोनों का सार क्या है Constitution का की सच के साथ खड़े हो जाओ और कर्म किये जाओ और फल की चिंता मत करो बजकिस्वती ये है कि फल की चिंता पहले है और उसके अनुसार अपने कर्म ढाले जा रहे हैं कि हम अगर ये काम करेंगे तो इसका फल हमको मिलेगा तो मैं समझता हूँ ये हिंदु धर्म का सही projection नहीं है उसका सही interpretation नहीं है हम और आप भी उसी धर्म से आते हैं आस्तीन पे बांध कर नहीं चलते हैं उस धर्म को दिल में रखके चलते हैं जो आस्ता है हमारी उसको अभी G20 में हमने देखा कि माननी प्रदानमंत्री उन्होंने एक स्लोगन काफी शिद्दत के साथ सामने लाया पूरी दुनिया के लिए उन्होंने कहा एक दुनिया एक परिवार एक भविश्य तो अब 47 बात का है कि इस मुलक में जहां वो पूरी दुनिया के लिए स्लोगन दे कर दुनिया के बड़े नेता के तौर पे अपने को पेश कर रहे हैं वो अपने ही मुलक में जब वो सरकार के मुखिया हैं अपने ही उनके संगठन के लोग या संगठन के अनुसंगिक संगठन के लोग ये बात कर रहे हैं विभाजन की बात कर रहे हैं डिविजन की बात कर रहे हैं समाज में तो उनकी तरफ से भी कुछ नहीं सामने आया है इक ग्यारा तारीक का ये फैसला है अभी तक सरकार की तरफ से कोई कमेंट नहीं दिखा और शायद अगर मैं गलत ना साबित हो जाओं और मैं चाहूंगा कि गलत साबित हो जाओं तो शायद सरकार की तरफ से कोई intervention नहीं दिखेगा तो कैसे इसको देखते हैं अभी हाली में एक मुख्य मंत्री है जो की अपने आपको उनका self image जो है वो बहुत उचा है और उन्होंने कहा कि बजरंग दलका RSS और बीजेपी से कुछ लेना देना नहीं है यह असाम की बात बता रहा हूँ जी हिमंत विश्वा सर्मा जी और कल को यह भी हो सकता है कि यह कह को परिवार है यह हाइडरा है इसके कई सर है और जब भी कोई opportunity मिलती है तो वो अलग हो जाते हैं इंडिपेंडेंट हो जाते हैं और जब भी opportunity या गुंजाइश होती है या ज़रूरत होती है तो वो एक साथ काम करते हैं यह लोगों की आँख में धूल धूंकने वाली बा जाते हैं कि उनकी inspiration कहां से आ रहे हैं सब जाते हैं कि उनकी ideating को न गूंकर रहा है सब जाते हैं कि उनका timing ऐसा क्यो है मेरा यह मानना है कि इस डेश में institutional democracy का बहाल होना बहुत ज़रूरी है जब तक हमारे देश में institutional democracy बहार नहीं होगी तो दो election के मद्द में हमारी जो popular democracy है वो dilute होती रहेगी दो election के मद्द में उर्मेलेश जी लोग तंत्र को पुखता कौन रखते हैं institutions रखते हैं और जब पांच वरस पूरे हो जाते हैं तो फिर जनता जिसको सबक सिखाना होता है उसको सबक सिखाती है और जिसकी पीट पे थापना थापतपी देनी होती है वो करती है बड़ी माजदत से मैं कहना चाहता हूँ election commission के members जो है वो order of precedence में supreme court के judges के बराबर है और हाल ही में एक जो एक ने लिया गया कि जो उनकी selection panel है उसमें से chief justice को निकाल दिया गया और उनकी जगा कोई ऐसा मनोनी व्यक्ति होगा जो की सरकार के कहने पे उनके इशारे पे काम करेगा अगर इस election process का बावजूद इसके की supreme court ने दूसरी कोई advice दी थी अगर ऐसे ही election selection होता रहा ऐसे ही वो constitute होता रहा तो ये एक ये हमारा election commission यो टी एन शेशन के जमाने में अंतरास्टिय ख्याती पाया था और उसके बाद काफी बरस तक इसकी बड़ी छवी रही और states और nation states उनको बुलाते थे कि आप हमारा election पे आये बाहिस ये तो अब्जरवर्स उस institution की जो चवी है वो दाव पे लगी रही है उसकी credibility दाव पे लगी रही है एक दूसरे पहलूपाप का ध्यान आक्रिष्ट करना चाहता हूँ और वो है भारत की संसत का एक special session बुलाया गया है 18 तारीक से 22 तारीक के बीच में लेकिन ये पहला Parliament session special session देख रहा हूँ जिसमें अभी तक किसी को मालूम नहीं है कि इसका मकसद क्या है इसका agenda क्या है एक तो इस पर आपका comment चाहूँगा और दूसरा चुकि एक ही सवाल में हमको दोनों पहलू आपके समक्ष रखना है कि इसमें कुछ नए फैसले दिखाई पड़ रहे है वो प्रचारित कर दिये गये है जंडा नहीं प्रचारित किया गया है कि भई पहला दिन जो होगा पुरानी संसत की बिल्डिंग में होगा इसके बाद फिर लोग स्थानंतरित हो जाएंगे और उस नए बिल्डिंग में जाएंगे जहां सेंगोल रखा है और नए बिल्डिंग में उसके पहले 17 तारीक को जंडा तोलन होगा इसके अलावा ये भी बताया गया है कि सचिवाले के करमियों की, करमशारियों की पदा अधिकारियों की जो वर्दी होचेंज हो जाएगी अब उसमें नए बिल्डिंग में जो बैठेंगे या काम करेंगे अधिकारी, करमशारी वो खाकी वर्दी में रहें खाकी उनकी पैंट होगी और उनकी जो उपर की पोशाक है या कुछ करमशारियों की नीचे की भी संभव था, I don't know डिटेल सारा नहीं आया है कि उस पर कमल के निशान होंगे तो इसको लेकर विपक्ष ने काफी तल्क टिपड़ी किया है अबजेक्शन उठाया है एक जनरलिस्ट के रुक में जिसने वर्षों पर्लामेंट कबर किया है How do you think and how do you see this? यह जो हो रहा है आज की दिन स्पेशल सेशन के संधर्ब की एजन्डा अभी तक प्रटेक्शन नहीं है और यह जो वर्दियां बदली गई हैं और उस पे कमल का फूल होगा कमल का फूल तो G20 Summit में भी था और इस excuse पे था कि यह हमारा national flower है तो अगर इंडिया कोई alliance अपना नाम रख लेता है तो उस पे तो आप बहुत विचलित हो जाते हैं लेकिन आपका चुनाव चिन अगर national flower पर है तो ठीक ठाक है वो ठीक है तो देखिए मेरी बात सुनिये You can't run with the hair and hunt with the hounds You can't eat the cake and have it too अंग्रेजी में जो बुलते हैं दूसरी बात यह है कि चलिया आपकी वर्दी भी मान दी चलिये आपका नया सदन भी मान दिया ये भी मान दिया कि आपने धर्मदंड लगा दिया एक स्पीकर के भगलव है ये भी कह दिया कि उस देश में जिसका समयधान कहता है कि this is a nation without religion or which will respect all religions उसका अपना कोई धर्म नहीं है ये कोई Islamic Republic नहीं है पाकिस्तान की तरह या Hindu Republic नहीं है ये यहाँ पर citizenry जो है वो महतु रखती है इस देश का अपना इस देश का अपना कोई धर्म नहीं है लेकिन इस देश की नजरों में इस nation state की नजरों में सब धर्म बराबर है और यही सार है हमारी participation का तो मेरा यह मानना है कि ये जो अपवाद हो रहे हैं ये imminently avoidable है लेकिन इसलिए किये जा रहे है कि एक जो political जो कुछ elements हैं हमारे देश में कुछ लोग ऐसे हैं हमारे देश में राजनेतिक हमारी political establishment में जो आतुर है इस बात के लिए कि इतिहास के हर पन्ने पर हमारा stamp लग जाए जे और लोग आने वाली नसरे सोचे कि इतिहास 47 में भारत का नहीं शुरूआ था independent इंडिया का बलकि उसके बहुत बाद शायद 2014 में शुरूआ था मैं माफी चाता हूँ ये बात कहने के लिए लेकिन मैं बड़े दुख से इस बात को कह रहा हूँ इतिहास में हर सरकार रहे हर पाटी का योगदान है ये हमारा सामुपिक इतिहास है अगर आप इतिहास को भी कंपाइटमेंटरलाइज करोगे उसको भी सीलोज में बांदोगे और उसके साथ-साथ यहां के नागरिकों को भी का एक सम्रद स्ट्रॉंग भारत बना रहे हैं आप बहुत बहुत शुक्रिया विनोज जी आपने इन दोनों मुद्दों पर जो आज की हमारी चर्चा में आये थे उन पर आपने अपनी बात रखी तो दोस्तों आज बस इतना ही नमस्कार आदाव सत्रियकाद